सर्दी दिरुत्विच कुदर्ती ही अगनी तेज हुजन्दी है जिस करके पुख ज्यादा लग दी है इसे करके असी ज्यादा गुरु अहार पाव के ताकत पर पोजन्नू पचा सक देहां आओ सर्दियां दिरुत्लेई एक खास हल्वा त्यार करिए सच रियकाल जी मैं हां डॉक्टर गगन प्रीत कौर ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी अहरवेदिक रसोई आज जैसी अपनी रसोई देविच एक बहुत ही खास हल्वा त्यार करांगे जेड़ा की बहुत जल्दी बंड के त्यार हो जान्दा है ते सर्दी दिरुत्त विच किसे विले तो हानों पुख लगे या फिर ताकत दी लोड होवे ता तुसी एस दी वर्तों कर सकते हो एस हल्वे नों बढ़ान लेए असी किसे वी तरह दे आठे या अनाज दी वर्तों नहीं करांगे एह हल्वा मखाने तो त्यार होएगा एस दे लेए मैं एक वड़ा बोल पारके मखाने ले ले हन तुसी लगपग सो तो डेट सो ग्राम मखाने अपने अंदाजे दिनालवी ले सकते हो मखाने तो इलावा मैं कुछ बिक्स ड्राइफ रूट लेया है जिस दे विच चार पंज बदाम, चार पंज काजू, चार पंज अक्रोड दिया गिरियां ते सातर दाने सौगी दे ले हन इना सार्या नू बरी कट लेया है होन असी एक पैन लेके मखाने नू बिलकुल बिना के ओ तो सुक्का ही पुन लमागे एस हल्वे दी खासियत एवी है कि ये बहुत ही कट देसी के ओदे विच बन जाएगा जदों की असी जदों भी आटे दा हल्वा बनाओं दे हां ता उस विच काफी जादा क्यों लग जानदा है आज कल बहुते लोग बहुत जादा क्यों खाना पसंद नहीं कर दे ते दूसरा है इसानू शुद क्यों मिलदा भी नहीं तीजे शुद्ध क्यों ना होवे ता उसनो खान दा कोई फाइदा नहीं है कारविच जिन्ना भी तुसी खुद बना सकदे हो उसे दी ही वर्तो करो हुण मखानया नो असी ड्राइ रोस्ट करना है जदों तक एहे कृस्पी नहीं हो जानदे कुरकुरे नहीं हो जानदे एस नो तुसी हाथ नाल तोड़के देख सकदे हो जदों एहे पुरजान ता एस दा मतलब एहे पुन्ने गए हन एस नो चार-पंच मिन्ट दा समा लग सक बिल्कुल मठी गैस ते लगातर चलौंदे होई पुन्ना है जिवे की हुन ज्यादा ठंड नहीं है हलकी ठंड है ता इस ठंड दे ले एह हलवा बहुत ही ज्यादा वदिया है क्योंकि मखाने आप गरम नहीं हुन्दे पर कुछ ड्राइफ्रूट जेडा सी इस दे विच पा रहे हां ओ थोड़ा जा गरम हुन्दा है जिस कारके एह बैलन्स तासीरदा ही बनेगा ना ज्यादा ठंडा ते ना ही गरम खाने पुन चुके हन होनसी इनननों ठंडा कार लवांगे ते जदों हे ठंडे हो जानगे ओस तो बाद ग्राइंडर च पाके असी इनननों रगड के इनन दा आटा त्यार कार लेना है बहुत सारे लोग जिनननों ग्लूटिन अलर्जी है या फिर कनक तो अलर्जी रेंदी है पेट उनना था ठीक नहीं रेंदा ता उनना देलेई वी एह हल्वा बहुत ही ज्यादा फाइदेमंद है क्योंकि यह बिना अनाजतों ही त्यार हो रहा है इस हल्वे देविच आइरन, केल्शियम, प्रोटीन, परपूर मात्रा देविच है इस तो इलावा होर सारे माइक्रो नूट्रेंट्स भी हन जिडे की शरीर नू सुडोल ते रिष्ट पुष्ट बना सक्दे हन ते कोई वी कमी होवे शरीर दी उसनू दूर कर दे हन नाल ही इस शरीर दी सोज नू भी कट करन वाला है जे तो हाड़े अंदर खून दी कमी है या फिर कमजोरी रेंदी है तावी ए बहुत फायदेमन्द है इनना मखानियां दे विच चसी दोख कालिया मिर्चा थोड़ी जे सौफ ते तिन्चर छोटियां इलाइचियां दे बीज पा चाहे उनना दी महावारी बंध होण वाली है उस समय उनना नू किसे वी तरह दिया दिक्कता आ रहे हैं या फिर महावारी चलदे दोरान वी उनना नू बहुत जादा दर्द मसूस हुंदा है या काटिया वद महावारी ओंदी है इस तना दी हर परिशानी विच ए हल्वा एक पैन लाके मैं एस दे विच एक चम्मच के उपाके ड्राइफ फ्रूट्स जड़य सी कटे होई सी उनना नू पहला रोस्ट कीता है एक मिनट दे लेई ते ओस तो बाद जड़ा सी पाउडर त्यार कीता है ओ वी एस दे विच पालया है सिरफ एक चम्मच के उदे विच असी एस नू रोस्ट कर रहे हैं, जिवे सुक्की पंजीरी बंदी है, बिल्कुल उस्तरा, क्योंकि ये आटा नहीं है, एस करके एस नू बहुते जादा क्योदी जरूरत नहीं पैंदी, पर फिर वी बहुता ज्यादा सुक्का वी एस नू सानू नहीं खाना चाहिदा, एस कर दोग तो तिन मिनट ही लगदे हन, क्योंकि ये एकतरा दा ड्राइफ्रूट ही है, इसनू पुननते बहुता ज्यादा समा नहीं लगदा, उस वेले एस ते विच दुद्ध पादेना है, एस हल्वे नू असी दुद्ध नल बनाईये ताई ज्यादा ताकतवर बंदा है, त एस दे विच पाणी भी पा सकदे हन, दुद्ध या पाणी थोड़ा बहुत वद्ध कट पैजावे ता कोई ज्यादा फरक नहीं पैंदा, असी ज्यादा पाणी या दुद्ध पैजाएगा ता इसनू एक मिनट होर पकाके सुका लवांगे, जे तुसी इसनू पतला रखन चौन दे हो ता इसनू एससे तरीके खीर दी तरह भी खादा जा सकदा है, जे एस दे विच ड्राइफ रूट्स ना पाए जान, सिरफ असी मखानेया नू ही पीस के दुद्ध दे विच कोल लेंदे हां, थोड़ा जा रोस्ट करके, ता निक्के बच्चया नू जिननू पोर हुंदी जा रही है लगातार, ते वार वार उननू पुलन दी शिकायत रेंदी है, या जेड़े बच्चे पड़ाई कर दे हन, कंप्यूटर ते ज्यादा समा बैठ दे हन, जिनननू ब्रेन बूस्टर रेसिपीज दी ज्यादा लोड हुंदी है, उनना दे लई वी एह पानी, ते जिनननू वेट गेन करन दी लोड है, जिननने पारवद ओना है, ओ फुल फैट मिल्क यानि के पूरी मलाई वाला दो देश दे विच पा सक दे हन, उनननू उनना ही ज्यादा फाइदा होएगा, ए जड़ा हल्वा है, फर्टिलिटी बूस्टर वी है, इस करके ज चिनना दे अंदर स्पॉर्म काउंट काट है, या फिर कोई वी उनननू इन्फर्टिलिटी नाल समबंदित समस्या चल रही है, ता ओस दे विच वी ए बहुत लाब दायक है, फ्रूट्स दोदते मखानेयां दे कुदरती मिठे कारके, ए हल्वा अपने आप विच मिठा है, डायबटीस दे रोगी एस नू बिना किसे मिठे दे ले सकते हैं, क्योंकि उनननू भी बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस हुन दी है, ता अपनी कमजोरी दूर करन दे लेई, ओ एस दी थोड़ी बहुत वर्तों कार सकते हैं, इस हल्वे नू असी लगातार चुलांदे मैं शुर्वात विच पाया सी, जदो असी सुक्का मखाने अदा पाउडर ते ड्राइफ रूट नू रोस्ट कीता सी, स्वाध अनुसार असी इस विच मिठा पा दियांगे, मैं एथे थोड़ी जे शक्कर पा रही हैं, लगपग पंजा साठ ग्राम, इस तो ज्यादा नही पा रही है, पर एस दे नाल ए मिठा फिक्का फिक्का जा होएगा, ना ही बहुत तेज ते ना ही बिलकुल फिक्का, जे तुसी पूरा मिठा रखना चौन दे हो, ता जिनने मखाने लेहन, जे डेट सो ग्राम मखाने लेंदे हां, ता सो ग्राम मिठा इस दे विच पाया जा सकदा है ते तेज मिठा पॉन दे लई सानू होर वी ज्यादा मिठा पॉना पाएगा चपकर दी जगा असी मिश्री नू पीस के वी इस दे अंदर पा सकदे हां या फिर बूरा जड़ी खांड हुंदी है ओ वी इस दे विच पाई जा सकती है क्योंकि मैं इस हलवे दे विच थोड़ा जा दुद ज्यादा ही पाया है इस करके इस नू दुद पॉन्तो बाद बनाओन ते लई 5-6 मिंट लगा तार चलोंदे हुई लाग जान दे हन जी असी बहुत ही थोड़ा दुद पावांगे ता ये बिलकुल सुक्का सुक्का हां उसे तरीके दाही देखन नू लगदा है ते उसे तरीके दाही ये बनदा है हुणे बिलकुल त्यार है तुसी देखो कि एस दे विच बबल्स जड़े ने ओ उठ रहे हन ते बिलकुल पाक के वदिया बन गया है आओ हुण एस नू लैंदा समझान दे हां क्योंकि ये गुरू आहार है एस करके सर्दियां विच एस नू असी बहुत असानी नल पचा सकते हां पर फेर वी एस दी मात्रा बहुत ज्यादा नहीं लैनी दो तो तिन चमझ हलवा काफी है लैन ले कोई वी समाच चूज किता जा सकता है किसे वेले वी लिया जा सकता है पर तोहानू पुख पूरी लगई होनी चाहिदी है एह हलवा रात नू सौन लगगे दुद नाल वी एक कदा चमझ लिया जा सकता है जित उसी मानसिक तौरते परिशान रहन दे हो ते तोहानू चंगी नीन नहीं आ जा सकता है पर एक गल्दा त्यान रखना है कि कदी वी अनाज दी पर आली पार के हलवा ले ले ये ता ए ठीक नहीं होवेगा असी इसनों ओदो खाना है जदो सानू पूरी पुख लगई होवे ता उस वेले तुसी इसनों इंजॉय कर सकते हो इस दानांद मान सकते हो मैं इसनों एक प्लेट दे विच कड लिया है जिस्ते थोड़ा जा देसी क लगा देता सी ताकि थोड़ा जा ठंडा होंते मैं इस दे पीस कट सकां क्योंकि जिवे सुजीदा हलवा असी जमा देए ता उस दी जड़ी सॉफ्ट बर्फी बन जान दी है ए सिरफ मैं बच्चयां ले किता है ताकि बच्चयां नों असी असानी नल दे सके बच्चे बर् काम भी देवेगी ताकत भी देवेगी एस दे नाल उना दे स्कूल लंच बॉक्स दे विच्वी एस नों पेजा जा सकता है एक बहुत ही चंगी आप्शन है उमीद कर दी हां कि तो हानों आज दी ए रेसिपी बहुत ज्यादा वदिया लगी होईगी असी जिवे जिवे सर् दी दिया रेसिपीज त्यार करांगे इस कारके चैनल नों लगातार देखते रहो मैं फिर मिलांगी किसे होड नमी जानकारी देनाल तक तक ले सच च्रियकाल